नमस्कार दोस्तों, मैं रिंकू सिंह अपनी एक और वीडियो लेकर अपने चैनल न्यूज़ काइंड 1590 के द्वारा आप लोगों के साथ जुड़ने के लिए आया हूँ। जैसे कि मैं आपको बता दूँ, आज मैं आया हुआ हूँ मुरादाबाद अपने भैया के घर पर। शाम के समय हम लोग छत पर घूमने के लिए आए और मैंने देखा इन्होंने छत पर काफ़ी अच्छा गार्डन मेंटेन किया हुआ है। मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये सब देख के। मैंने सोचा अपने चैनल पर एक वीडियो बनाकर और डाल दूँ। तो यहाँ मैं दिखा देता हूँ आपको कि इन्होंने क्या क्या यहाँ पे पौधे लगाए हुए हैं। ये देखिए, यहाँ लौकी की बेल इन्होंने लगाई हुई है छत पर और इस पे छोटी छोटी लौकियाँ आ रही हैं। ये छोटी लौकी है, मैं दिखा रहा हूँ आपको वीडियो के माध्यम से। और फूल भी आ रहे हैं, कुछ इधर पेड़ लगे हुए हैं और भी लोबिए के लगे हुए हैं ये साथ में। इन्होंने छत पे काफ़ी अच्छा अपना गार्डन मेंटेन किया हुआ है। एक एक करके मैं सारे पौधे आपके साथ सामने बताऊंगा उनके खासियत और उन्होंने कैसे इनको कैसे मेंटेन किया हुआ है, क्या क्या ये खाद बीज इसमें लगाते रहते हैं। हमारे भैया को काफ़ी शौक़ है ये पौधों का, अक्सर वो बनाते लगाते रहते हैं पौधे और बाहर से भी ख़रीद के लाते रहते हैं। ये सबसे टॉप फ्लोर पर हैं हम इस टाइम। अब हम नीचे चलते हैं, मैं एक एक करके सारे गमले इनके दिखाऊंगा। यहाँ पर देखिए, ये पौधे कुछ यहाँ पर लगे हुए हैं, क्योंकि जून का महीना चल रहा है तो काफ़ी गर्मी रहती है और पौधों को पर डे पानी की आवश्यकता रहती है। छत पे होने की वजह से पानी कम मिल पाता है। तो यहाँ पर देखिए, पौधे गर्मी की वजह से कुछ मुरझा भी रहे हैं। पानी इनको जब लग जाता है तो सही हो जाते हैं। इधर भी कुछ पौधे हैं और यहाँ मैं पूरा दिखा देता हूँ जिस लोकेशन पे ये घर बना हुआ है मुरादाबाद में। ये थोड़ा सा मैं व्यू यहाँ का आप लोगों को दिखा देता हूँ। बहुत ही अच्छी लोकेशन पे ये हमारे भैया ने घर बनाया हुआ है मुरादाबाद में। देखिए, सामने भी जो पार्क है उसमें भी काफ़ी पेड़ हैं और हरा भरा ये पूरा एरिया है। काफ़ी शुद्ध हवा शाम के समय में यहाँ पे आती है। छत पे घूमने में बहुत ही अच्छा लगता है। और चलिए हम अब चलते हैं नीचे। जो नीचे भी कुछ पौधे लगे हुए हैं उनके बारे में भी मैं आपको कुछ बता देता हूँ। अक्सर मैं अपनी वीडियो खेतीबाड़ी से संबंधित बना बना कर अपने चैनल न्यूज़ काइंड 1590 पर डालता रहता हूँ। मैं तो अपने खेत पर ही जाके वीडियो बनाता था, लेकिन मैं यहाँ आया अपने भैया के घर पर। मैंने देखा यहाँ पे कि इन्होंने काफ़ी अच्छा गार्डन बना रखा है, तो मुझे वीडियो बनाने का तुरंत सुझाव आया। मैं ताकि मेरे जितने भी व्यूवर्स हैं वो भी अपने घर पर गार्डन मेंटेन कर सकते हैं। अगर उनको मेरी वीडियो के माध्यम से कुछ भी हेल्प मिलेगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। यहाँ देखिए एक एक पौधा, ये इन्होंने पीपल का पेड़ भी गमले में लगा रखा है, जबकि गांव में पीपल का पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है और काफ़ी सालों तक खड़ा रहता है, लेकिन ये हमारे भैया ने इसको गमले में लगाया हुआ है। ये कुछ पौधे और भी हैं यहाँ पर, मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, एक एक करके मैं पौधे दिखा रहा हूँ।
ये एक गमला है, देखिए कितने सुंदर इस पे फूल आ रहे हैं।
<laughs> इन्हें ये मिल्क का फूल है।
और देखिए ये भी कितना सुंदर लग रहा है, इतना
हाँ ये मिल्क का है।
यहाँ एक एक करके सारे गमले मैं आपको दिखा देता हूँ, गमलों में जो पौधे लगे हुए हैं। कितना सुंदर व्यू यहाँ छत पर है शाम के समय में। ये देखिए, बहुत ही गार्डन बड़ा अच्छा मेंटेन किया हुआ है इन्होंने। तो आप लोगों को भी अगर पौधे लगाने का शौक़ है तो आप अपनी छत पर छोटे छोटे गमलों में और बड़े बड़े गमलों में अगर आपके पास स्पेस है तो बड़े बड़े गमले ख़रीद के ला सकते हैं मार्केट से और उनमें पौधे लाकर मेंटेन कर सकते हैं। पौधों से घर में काफ़ी सुंदरता आती है। और यहाँ देखिए ये नींबू का पेड़ है और इस पर नींबू भी आ रहे हैं, मैं दिखा देता हूँ। और ये देखिए, ये तो मैं भूल ही गया था, जल्दबाजी में ये मेरा एक जो मेरा ध्यान भटक गया था इधर उधर। ये तो बहुत ही बेहतरीन पेड़ इन्होंने लगा रखा है, ये अमरूद का पेड़ है और इस पे अमरूद भी आ रहे हैं। ये देखिए काफ़ी बड़े अमरूद हो गए हैं इस पे।
अभी नहीं हुए छोटे से मतलब अभी बिंदु से।
और ये देखिए नींबू, और ये देखिए अनार का अनार का भी पेड़ यहाँ पर लगा हुआ है। हम तो सोचते थे कि ये तो सिर्फ गांव में ही होती है खेती अनार की और अमरूद की और आड़ू वगैरह बड़े बड़े पेड़ होते हैं तो लोग गांव में ही लगाते हैं, लेकिन यहाँ तो हमारे भैया ने इनको गमलों में भी लगा रखा हुआ है और उन पे फल भी आ रहा है। साथ में ये देखिए अनार का पेड़ है, उस पर अनार आ रहा है। बहुत ही अच्छा नज़ारा गार्डन का यहाँ दिख रहा है। और ये देखिए अकोंदे का पेड़, और इस पे कितने सुंदर सुंदर छोटे छोटे अकोंदे आ रहे हैं। बहुत ही बढ़िया ये पेड़ लग रहा है। और ये देखिए आगे ये भी एक पेड़ है। और ये देखिए दूसरा नींबू का पेड़ है जिस पे काफ़ी बड़ा नींबू आ रहा है। यहाँ बहुत ही सुंदर सुंदर ये पौधे लगे हुए हैं और उन पे कुछ बीच में फलों के पौधे लगे हुए थे, जैसे अमरूद, अनार और नींबू, वो मैंने आपको यहाँ दिखाए। तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो समाप्त करता हूँ और मुझे आशा है कि मेरे व्यूवर्स को ये मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि शहरों में लोग अपने छतों पर भी पौधे नहीं लगा पाते हैं, लेकिन जिन लोगों को शौक़ होता है वो अपनी छतों पर पौधे लगाते हैं। तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो समाप्त करता हूँ और मैं आशा करता हूँ कि मेरे जितने भी व्यूवर्स हैं वो मुझे कमेंट करके बताएंगे कि ये मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर वो मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं कि इस टॉपिक पे वीडियो बनाएं या फिर वीडियो बनाते समय मैं उससे क्या-क्या गलतियाँ हुई उसमें मैं सुधार करूँ, तो मैं आगे से करूँगा। इस और आज लास्ट में मैं यही कहूँगा, मैं आशा करता हूँ कि सभी से कि मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें और सजेशन दें मुझे। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।